श्री क्रिश्न का नई आलाल की जै श्री निजानन्द स्वामी की जै श्री प्राणना थे प्यारे की श्री क्रिश्न का नई आलाल की जै श्री क्रिश्न का नई आलाल की मुरंग भवन ये पुष्पराग गिरी के संदर्ब का प्रशंग चल रहा है तो उसमें ये कहा कि यमुना जी जैसे अभी यमुना जी के प्रभाग की बात कहेंगे कि यहां उखराजगीरी के दोनों तरफ उचे उचे व्रिक्ष और बीच में भवन इसकी बात आई अब आगे कहते हैं दो किनारे गुर जदोई बीच सोले चादरे उतरता अब सोले चादर सोले धाराएं कहां से निकलती है अधवेच के कुंड में गिरती है पुखराजी ताल से उपर से जल आगे प्रभाहित होता है और वहां से सोले धाराओं में वो करके नीचे गिरता है तो जहां से ये सोले धाराएं गिरती है उससे उपर च्छत में दोनों तरफ दो बुर जए हैं दो किनारे गुर जदोई दोनों किनार में दो बुर जए हैं और उन दोनों के बीच में से सोले धाराओं में शो करके यमनाजे प्रभाहित होती है तो ब्रह्मा आत्माएं अक्षराती धामदनी के साथ में इंद्रिश्यों को देखती हैं तो उनके चरणों को कैसे भोल सकती है उपर अचादरों महुल जो बीच बड़े दहलान देखत अब जहांसे ये जल धाराएं नीचे गिरती है उसके उपर भी न वो महुल है बीच बड़े दहलान देखत और ये धाराएं नीचे गिरती है तो काफी लंबा अंतराल है तो उस बीच में तो वहां बिभिन दहलान बगर हैं अलग-अलग मंजिलों में दो तरफों कदम सुख लेवहीं जाकी असला का निश्वत तो इधारा के दोनों तरफ बड़े बड़े दहलान हैं तो इनका सुख ब्रमात्माएं लेती है तो ऐसी ब्रमात्माएं अक्षराते धामदनी के कदमों को कैसे भूल सकती है अदवीच के कुंड जो जित चादर हों जल गिरता अदवीच का कुंड जिसमें सोल धाराओं से जल उसमें गिरता है रूएं छोड़े ना कदम सुपने जाकी असल हकनेश्वत इन द्रिश्यों को देखने आले ब्रमात्माएं पुरुन ब्रमात्मा के स्रेचरणों को कैसे बोल सकती है तले ताल बन बंगले जल चक्रा वजियों चलता अब तले ताल ताल के नीचे अब वो नीचे का ताल भी कह सकते हैं और उपर के ताल से नीचे का भाग वो भी बोल सकते हैं तो वहाँ जल कैसे चक्रिय गति से चलता है तो उसमें जैसे सीधा चलना जैसे सीधा उसको तो क्रोसिंग का उप करेंगे लेकिन अब वहाँ ऐसे घूमपगर के भी वह बृता कार में भी ऐसे नहरे हैं तो इस प्रकर्श भी वह जल जलता है रुएं सुपने का दनम छोड़ाई जाके असलह का निश्वत है तो इंद्रेश्यों को देखने वाले ब्रमात्मा हैं इस अपनों जगत को देख करके पूर्ण ब्रमात्मा के चरणों को कैसे भूल पाएगी कई फुवारे मुख जानवरों जलती रजियों छूटत अब वहां जो जो फुवारे हैं फाउंटेन बगर हैं तो उसमें कैसे वो जानवरों के मुख की जैसे आकरिती उसमें से वो पानी निकल रहा हो ऐसे ऐसे आकरिती के वो फुवारे हैं और वो जल तीर जेओं छूट था, तो पूरी तीर की भाती तीर जैसे तिब्रगती से निकलता है ना अब उस समय तो तीर का प्रचलन था, अब ही बुलते तो होसकता है, बुलेट की तारह से बुलते तो ये तिब्रगती से जल निकल रहा है कहने का ताथ पर ये या तीर शे या बुलेट से मतलब नहीं है ये तिब्रगती से निकल रहा है पूरी स्पीड में क्यों भूले इनसों के कदम में के जाके असल हकनेश्वत यह सब सुख हैं सरराज्य के चरणों के सुख हैं सरराज्य साब जगे ले जाते हैं प्रमात्माओं को दिखाने के लिए तो ऐसी प्रमात्मा उनके कदमों को कैसे बोल सकती है यह जन्जीरें जल की अदभू तश्वभा लेवत अब यह जो जल के जंजीरें जैसी दिखाई दीती है, शांकल ऐस तरश एक तुसरे से जुड़ी हुई हो न कड़ी, तो उसमें क्या है कि कई स्थानों में तो ऐसा है कि वो फवारे तो एक तुसरे से टकराते हुए हैं और वहां से पाने बीच में गिरता है चारों तरफ के तो फवारों में भी दोनों तरफ के ऐसे वो भी आगे जुड़ जाते हैं तो वहां ऐसा लगता है कि जलन वो शांकल की तरह से है तो वो तो बिलकुल ही बीच में परमधम में तो जैसे राज्ये चाहेंगे उस प्रकरशे होगा न तो बिलकुल बीच में साथ में जुड़ जन्जिर की तरह से दिखाई देता है वो बात कह रहे हैं अधवुत शोभा लेवत यह एक प्रकार शे अधवुत शोभा भी है क्यों छोड़े एक अदम मोमिन है जाकी आसाला कनेश्वत तो ब्रह्मा आत्मा इस राज्ये के चरणों में रह करके इन सारे द्रिश्यों को द दिखाई देता है क्योंकि ऐसे प्रभाव बहता है तो जल न इस तरश है ऐसे जैसे जन्जिरे होती है तो इस तरश ऐसे सिमट करके भी तो जल प्रभाईत होता है यह जल कब बहने का एक तर वो है अपना शभाव है उलंग जात कई चहे बच्चे जलसा मसामी जात आवत अब एक फवरा इदर से उड़ता है तो वो ऐसे घूम करके वर्षे वो ऐसे आर्च बना करके दूर जा करके गिरता है तो बीच में कई नहरें इदर से आने वाली इदर से जाने वाली ऐसे नहरें बीच में उसको लांग करके जाता है तो उसके बाद ये कह रहे हैं उलंगा जात कई चहे बच्चों जल सामसा में आजात आवत जल ऐसे सामने आना जाना जलों का बना रहता उनको शब को उलंग करके तो वो फवारा दूर जाकर के पहुंचता तो इत कदम सुख मोमिन लेवा ही जाकि आसलाह का नेश्वत सरी राज्य के साथ साथ में ब्रह्मा आत्मा ये सारा सुख लेती हो तो उनके चरणों को माया में रहा करके कैसे बोल सकती है जल आवे जाए उपर शेतले हा कहा दिरूएं खेलत केवल ये जैसे उपर शेप होवारा चलता हो और नीचे केवल जल कही आना जाना हो ऐसा नहीं है स्रे राज्यी स्यामा जी भी ब्रह्मा आत्माओं को ले करके वहां टाहलते हैं तो वहां विचरन करते हैं तो एशुक क्यों छूटे कदम के जाकी असलहक निश्वत तो ब्रह्मा आत्माओं ऐसे आनंद को ले रही हो तो इन शुकों को कैसे छोड़ सकती है माया में आकर करके इसलिए उनको याद करते रहना चाहिए गिर्दवाए बड़े द्वार महरावी ए मोल शुवाल लेवत तो वहां जो बड़े-बड़े महल हैं तो उनमें द्वार चारों तरफ बड़े-बड़े द्वार हैं जैसे बड़े-बड़े महल हैं उससे प्रकार से बड़े-बड़े द्वार भी है और उनके उनका कमान म बहराव तो इस प्रकार वो महलों के सोभा बढ़ाने वाले ऐसे कमान है द्वार है इत खेले रुहे कदम अतले स्रीराजी के चरणों में रह कर करने का तात्परिश स्रीराजी के साथ साथ में ब्रह्मात्माएं वहां खेलने का आनंद लेती है जाकि असलह कनेश्वत जिनका स समंद पूर्ण ब्रह्मा से है इत ताल तले बन अच्छायामीने रुहें बीच बगेचों मलपत अब यहां यह उपर जो यह तो महल के ताल की बात आ रही है उसके नीचे अब चारों तरफ बगेचे हैं और नीचे भी बेजमेंट में भी तो वहां जो नहरें बहती है तो यमना जी की तो उसके दोनों तरफ बगेचे बगेरे हैं तो वहां ब्रिक्षों के छाया में भी ब्रहमा आत्माएं मलपत का तात्परी है तो जुमती है तो उसरे राज्जी के साथ में आनंद से टहलती है आनंद से विचरण करती है तो जुमती हुई चलती है तो ऐसे आन जैसे अंन्द आता है जैसे किसी को कुछ सुन्द करके आननद आता है तो यसे वो झुमने लग जाता है तो इस प्रकर्ष ये मल्पत का अतात्परियम वो ब्रहमा आत्मा उनके चरणों को कैसे छोड़ सकती है मलपतियां आता है ना जलकतियां रहे मलपतियां तो ये जुबने वाले आत्माएं केती चक्रावशे बाहर जो एतले चबुतरे निकसत अब ये केती चक्रावशे बाहर कितना जल है इस तरह से जो नीचे नीचे नहरें ऐसे चलती है उससे बाहर फिर वो चबुतरे से नीचे से होकर के यमनाजी का जल प्रभाईत होता है तो उस चबुतरे को धपा हुआ चबुतरा अथवा तो तो वो चबुतरा कैसे चबुतरा तो है किन्तो ओपन में नहीं है तो वो भवन के नीचे चबुतरा है इसलिए उसको धपा हुआ चबुतरा आए सक्रे दिया तो अप्रकट चबुतरा तो वहां से यमुनाजी प्रवाइत हो करके बाहर निकलती है रोहें खेले तले कदम के जाकी असलह कनेश्वत ब्रमात्माएं वहां का भी आनंदल लेती है स्रेराज्जी के साथ में तो उनके चरणों को भोल नहीं सकती जोए चबुतरे कुंड पर ऊप्रवेश्वत तो यमुनाजी प्रवाइत होती है तो आगे जाकर भवन से बाहर निकलती है तो फिर वो मुल कुंड में प्रविश्च करती है किवल कुंड ही नहीं है कुंड का ऊपरी भागय वो बड़ा चबुतरा है तो वहां दोनों तरफ रेलिंग लगी हुई है और यमना जी का प्रभात आगे बहेगा और दोनों तरफ ब्रिक्षों की पंगती आए तो ब्रिक्षों की साखाएं ऐसे चबुतरे के उपर तक आई हुई है कुंड तक तो वह ब्रिक्षों की साखाएं ऐसे ब्रिक्ष जूम रहे हो ऐसा होता है थोड़े हुआ चलती हो तो ब्रिक्ष भी जूमते हैं और स्रीराज्जी वहां पर जाते हो श्यामा जी और ब्रहमात्मों को ले करके तो ब्रिक्षों को भी आनंद होता है तो उस आनंद में भी जू प्राप्त करने वाले ब्रमात्माएं उन्चरणों को नहीं छोड़ सकती है। अच्छाता है, वो पूल की तरह से लगता है। तो इस तरह से यमनाजी ढख करके आगे बढ़ती है। यह बैठा का सोभा आतनता है। तो वहाँ पर ना तो यह पीलर खड़े हैं यमनाजी के किनार में बैठने का स्थान बड़ा सुन्दर है। यमनाजी के किनार में चबूतर है बैठने का। तो वहाँ पर स्रेराजी श्यामाजी और ब्रमात्माओं को लेकर के बैठते हैं। बैठक बड़ी सुन्दर है। तो उसका यहाँ पर बात करते हैं। इस सुपने कदम न छोड़ाई जाकि असलह कनेश्वत श्रेराजी के साथ में इन लिलाओं में सम्मिलित होने वाले ब्रमात्माएं उनके चरणों को छोड़ नहीं सकती। दो किनारे ढापिल, आगो जल जोए खूलत, इस प्रकार से दोनों किनारे से स्थंबल करके उपर छट और यमनाजी ऐसे ढखी हुई आगे बहती हैं। और आगे जाकर के फिर तो वो छट जहां तक रहता है वहां से आगे फिर यमनाजी का प्रवाह खुला मिलता है। तो ब्रह्मा आत्मा ये वहां भी सुख लेती है। तो वहां से आगे बढ़कर के प्रवाह बाता है। तो वहां पर यमनाजी के किनारे में देरी है। कितने कितने देरी हैं दोनों तरफ। अब ये वहां जाकर के मोड़ जब दक्षन की और यमनाजी का प्रवाह मोड़ता है। तो वहां से फिर एक मोहल एक चब उतर है। तो अब देरी क्या? अब इदर छोटे मोहल थे तो देरी कह दिया है। तो अब फूल तक ये स्थिती है। तो जाए जो पूल अतले मिलत तो पूल तक के ये स्थिती है तो वहां तक ये मोहल हैं बड़े-बड़े हैं इसलिए वो देहरी हैं वो बड़ी देहरी है अब रुएं एक अदम क्यों छोड़े ही जाकि असलह का निश्वत तो ब्रहमात्मा इन चरणों कमल को छोड़ नहीं स रखती है इसरे राज्जी के उनके साथ में इन शुकों का अनभव करती हो तो इतथे जो ही मरो रशीदी चली इस मोड़ से अब यमना जी का प्रवाह न मोड़ करके आगे बढ़ता है अरस आगों सोबा सरत अब ये दुबारा बरण किया उसको तो ऐसा नहीं क्यों ये पह रगभवन से आगे तक पहुंचता है ये बात बताना चाह रहा है इसलिए इसको दुबारा कहा तो अरस आगों सोबा धरत तो रगभवन और दूसरे तरफ अक्षरधाम तो दोनों के बीच में से उनकी सोबा बढ़ाती है ये मुना जी आगे बढ़ती है तो इन दृष्यो रामदने के चरण कमलों को नहीं छोड़ सकती है दो पूल के बीच में बड़ी सातों घाटों से फट अब दो पूल के बीच में सात घाट है बड़े बड़े सात घाट है तो उनकी महिमा भी बहुत बड़ी है तो इसको अलगी प्रकारश वरणन किया है दोनों तरफ के घा साथ में खेलने वाली ब्रमात्माएं सरे राज्य के चरणों को माया में कैसी भूल सकती है नूर और नूर तजला अरश साम सामी जलकत अब यह सातों घाट यमनाजी के किनार पर हैं और थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो तो दोनों तरफ एक तरफ नूर कहने से यह अक्षर द्धाम की बात कर रहें और दूसरे तरफ नूर तजला कहने से रंग महल की बात कर रहें रंगभवन की तो यह दोनों भवन हैं आमने सामने बड़ी सुन्दर शोभा धारन करते हैं तो इस शोभा को देखने वाली ब्रमात्माएं यह रुहें कदम न भूले शुपने जाक असलाह का निश्वत वो इस वपन में भी उन्च चरणों को भूलती नहीं है दो दरवार की रोषणी अमर नूर भरत दोनों दरवार रंगभवन रंगभवन कोई परमधाम कहा है वैसे तो परमधाम में तो सब कुछ आ जाता है फिर भी अभी यहां स्रेराज्य का भवन है तो वो रंगभवन और दूसरे तरफ अक्षरधाम तो दोनों दरवार का प्रकास है अमर नूर भरत तो उसका प्रकास पूरा-पूरा अक्षा जाता है तो स्रेराज्य के साथ में ब्रह्मा आत्मा उस प्रकास को भी देखती है तो ऐसी ब्रह्मा आत्मा रुखें कदब न भूले स्वपने जाकि असलह का निश्वत तो वो इस स्वपन में भी उन चरणों को भूलती नहीं है अरश जीमी नूर अपार है इस प्रकार परमधाम की भूमी का कोई पारावार नहीं है यह तो शंक्षित में चारों तरफ का वरणन किया कि यह समझाना चाहा इन प्रकरणों में आगे भी असली संबंद की बात कहते हैं असलह का निश्वत वो यह आगे का प्रकरण भी आएगा तो यह चारों तरफ का दृष्ष यह बता रहा हैं देखो इन लेलाओं का अनुभब करने वाली ब्रमातमा हैं स्रेड़ाज्य के चरणों को माया में कैसे बोल सकती है यह कहना चाह रहा है तो इसलिए यह कहते हैं अरश जीमी नूर अपार है इतके बाशी बड़े बख़त है तो यहां के बाशी यहां के रहने वाले हैं उनका बड़ा बख़त कहने का तात्पर क्या है अब इसको उनका अच्छा समय है अब अच्छा समय भी क्या कहें इसके लिए यह कहना पड़ेगा उनका इतना बड़ा भागिया है ऐसी प्रमात्माएं उनको अक्षराति धामदनी दुनिया देखा रहे हैं तो उनको इस अवशर में दुनिया को जिसलिए दिखा रहे हैं उतना देखना चाहिए बाकि स्रिराज्जे को भूलना नहीं चाहिए ये कहने के लिए ये बख़त की बात कहिए है इसलिए इन सम्बनों को कभी भी भूलना ही सकती उनके चरनों को भूलना है अब इके प्रशन को ये रखते है इता के वाशी बड़े वकत महामत रूहें हक जात है जाके हकक दमो निशवता श्वादिश्नकनियालाल के जाके शद्मुरू महराज के जाके प्राहनात प्यारे के सुपाचनों तन्पोई धाम के चदर्गुरु आचारिस्यक्सुवाट कृष्णमाणिजे मारावत भी